हसाने का फूल गारंटी है दोस्तों, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लो एक बार दो शराबी रात को नशे में तुन होकर एयरपोर्ट पर खड़े थे उन्होंने एक टैक्सी रोकी और टैक्सी वाले को बोले चलो भाय एयरपोर्ट ले चलो टैक्सी वाले ने पहले तो उनकी हालक देखी और फिर सोचा कि चलो मुफ्त के पैसे बना लेता हूँ इसलिए उसने उनको टैक्सी में बिठाया और दो मिनट बाद ही बोला लो साहब एयरपोर्ट आ गया एक शराबी नीचे उतरा और टैक्सी वाले को पैसे दे रहा था कि दूसरे शराबी ने टैक्सी वाले को जोरदार थपपर लगा दिया टैक्सी वाला दर गया कि कहीं इसे पता तो नहीं लग गया इतने में शराबी बोला आराम से चलाया कर नहीं तो आज हम मरही जाते शराब की लट से प्रेशान एक शक्स डॉक्टर के पास गया और बोला दॉक्टर साहब मेरी शराब चुडाओ डॉक्टर ने पूछा रोजाना कितनी पीते हो शराबी बोला चार पैग दॉक्टर बोला धीरे धीरे एक पैगा कम कर दो शराबी एक हफ़ते बाद डॉक्टर के पास पहुचा डॉक्टर ने पूछा अब कितनी शराब पीते हो शराबी ने जवाब दिया तीन पैगा डॉक्टर ने कहा अब एक पैगा और कम कर दो दो हफ़ते बाद शराबी फिर डॉक्टर के पास गया डॉक्टर ने पूछा अब कितनी पीते हो मेरे भाई शराबी बोला सर दो पैगा डॉक्टर ने बोला बस अब एक पैगा और कम कर दो शराबी ने उदास होकर जवाब दिया सौरी डॉक्टर साहब पूरी बोतल को एक पहीग में तो नहीं खत्म कर सकता मैं। अदालत में मुकदमा चल रहा था कि शराबी पती ने अपनी पतनी का हाथ तोड़ दिया। जज के सामने जब पती को पेश किया गया तो उसने सुबकते सुबकते सारी घटना सुना दिजज ने पती से भविश्य से अच्छा व्यवहार करने के वायदे पर उसे छोड़ दिया। लेकिन दूसरे दिन ही उसे पत्नी का दूसरा हाथ तोड़ने पर जज के सामने लाया गया। इस बार उसने सफाई देते हुए बताया। हजूर छूटने पर अपने को संभालने के लिए मैंने थोड़ी सी शराब पी पर। जब इससे भी कोई फर्थ नहीं आया तो थोड़ी थोड़ी करके मैं दो बोतले पी गया। दो बोतल शराब पीने के बाद जब मैं घर पहुँचा तो मेरी पत्नी मुझ पर चिलाने लगी। की शराबी आ गया नाली में लेट कर। हजूर मैंने अपनी हालक पर गौर किया और सोचा शायद ये ठीक कहती है। इसलिए मैं खामोश रहा। इसके बाद वह बोली हराम खोर। कुछ काम धंधा भी करा कर। हजूर मैं इस पर भी मैं कुछ नहीं बोला पर फिर तो इसने हद ही कर दी और बोली। अगर जज में थोड़ी सीवी अकल होती तो तू अब तक जेल में होता। बस हजूर अदालत की तोहीन मुझसे बरदाश्ट ना हुई।